हेलो दोस्तों मैं संबीब और आप सभी का स्वागता है हमारे ही यूटुब टेनल में आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि करोम की सर्च हिस्ट्री को आप कैसे दिलिट कर सकते हैं तो गाइस कभी न कभी आप किसी को मुबाइल दिये हैं वह करोम पर कुछ ऐसा सर्च करता है या फिर गूगल पर कुछ ऐसा सर्च करता है जिसे दिलिट करना आपके लिए बहुत ज़्यदा ज़रु है तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि करोम की सर करने को अभी सब्सक्राइब करें या आप इसी तरह के विडियो अपलोड होता है और आगे भी होता रहेगा और किसी भी बार में जानना चाते हैं इसी वीडियो के नीचे कोमें स्रक्षन में आप सवाल कर सकते हैं तो मैं उस विशेपर विडियो मनाने की पूरी कोशिच को सिसके को दिलीदे ककप्रोंप करना है तो चलिए लगे चान सिर्भर को ऑपन करने के बाद के यहां पर आप सब ह нужно कुछ इस त Tough देखने को बेगा तो उपर में आपको कप दिखाए दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना इस पर click करने के बाद guys यहां पर आप सभी को history का एक option दिखाए दे रहा है तो इस पर आपको click करना इस पर click करने के बाद guys यहां पर आपकी सारे history आ जाएंगे तो guys यहां पर मेरा कुछ इतना ही history है, मैं delete कर दिया थे, अगर आप अभी तक कभी भी delete नहीं किये तो यहाँ पर आपका बहुत सारा history देखने को मिलेगा तो guys यह history को delete करने के लिए यहाँ पर clear browser data पर click करेंगे इस पर click करने के बाद guys यहाँ पर आपको दो option दिखाई देरा एक basic का और दूसरा advance का advance पर आपको click करना है और time guys यहाँ पर आपको select कर लेना है all time इस पर आपको click कर लेना है और इसके बाद यह सब को आपको untick रने देना इस पर आपको tick नहीं करना और guys यहाँ पर आपको clear data का option दिखाई देरा तो इस पर आपको click करना है इस पर click करने के बाद guys यहाँ पर देख पर चले जाएंगे तो यहां का इस देखें मेरा कोई भी हिस्ट्री नहीं है सारा हिस्ट्री मेरा दिलीट हो गया तो इस तरीके से आप अपने मुबाइल की हिस्ट्री को दिलीट कर सकते हैं क्रोंबरोजर की तो गैस उमीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया पसंद आया